मैं धक हार कर काम से घर वापस जा रहा था कार में शिशे बंध होते हुए भी जाने कहां से ठंडी ठंडी हवा अंदर आ रही थी मैं उस सुराख को ढूनने की कोशिश करने लगा पर नाकामियाब रहा कडाके की ठंड में आधे घंटे की ड्राइव के बाद मैं घर पहुचा रात के करीब बारे बच चुके थे मैं घर के बाहर कार से आवाज देने लगा बहुत देर हॉर्न भी बजाया शायद सब सो चुके थे दस मिनट बाद खुद ही उतर कर गेट खुला सर्द रात के सन्नाटे में मेरे जूतों की आवाज साफ सुने जा सकती थी कार अंदर कर जब दुबारा गेट बंद करने लगा तभी मैंने दिखा कि एक आट से तस साल का बच्चा अपने कुट्टे के साथ मेरे घर के सामने फुटपात पर सो रहा है वह एक अधफटी चादर ओड़े हुए था उसको देखकर मैंने उसकी थंड महसूस करने की कोशिश की तो एकदम सक पका गया मैंने एक महंगी सी जैकिट पहनी हुई थी फिर भी मैं थंड को कोश रहा था और वो बेचारा बच्चा मैं उसके बारे में सोच ही रहा था कि इतने में वो कुट्टा बच्चे की चादर छोड मेरी कार के नीचे आकर सो गया मेरी कार का एंजन गर्म था शायद उसकी गर्माहट कुट्टे को सुकून दे रही थी फिर मैंने कुट्टे को भगाने की बजाए उसे वही सोने दिया फिर बिना अधिक आहट किये पीछे का ताला खोल घर में गुस गया सब के सब सो रहे थे मैं चुप चाप अपने कमरे में चला गया जैसे ही मैंने सोने के लिए रजाई उठाई उस लड़के का खयाल मेरे मन में आ गया सोचा मैं कितना स्वार थी हूँ मेरे पास विकल्प के तौर पर कम्बल चादर रजाई सब थे पर उस बच्ची के पास एक अधफटी चादर भर थी फिर भी वो बच्चा उस अधफटी चादर को भी कुट्टे के साथ बाट कर सो रहा था और मुझे घर में फाल्तू पड़े कम्बल और चादर भी किसी को देना गवारा नहीं था यही सोचते सोचते ना जाने का मेरी आँख लग गई अगले दिन सुभए उठा तो देखा घर के बाहर भीर लगी हुई थी बाहर निकला तो किसी को बोलते सुना अरे वो चाए बेचने वाला सोनू कल रात ठंड से मर गया मेरी पल के कापी और एक आशू की बून्द मेरी आँख से चलग गई उस बच्चे की मौत से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा बस वो कुत्ता अपने नन्हे दोस्त के बगल में गुमसुम बैठा था मानो उठाने की कोशिश कर रहा हो दोस्तों ये कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं है ये आज के इनसान की सच्चाई है मानव से अगर मानवता चली जाए तो मानव नहीं दानव बन जाता है और शायद हम में से जादतर लोग दानव बन चुके है हम अपने लिए पैदा होते हैं अपने लिए जीते हैं और अपने लिए ही मर जाते हैं ये भी कोई जीना हुआ चली फिर से एक बार मानव बनने का प्रयास करते हैं चलिए अपने घरों में बेकार पड़े कपड़े जरूरत मंदों को देते हैं चलिए कुछ गरीबों को खाना खिलाते हैं चलिए किसी गरीब बच्चे को पढ़ाने का संकल्प लेते हैं चलिए एक बार फिर से मानव बनते हैं तो दोस्तों अगर ये कहानिया आप सभी को अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा हमारे चैनल कहानियों का डाबा को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं एक नई शांदार काई